हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को bathroom की जो बाल्टियां होती हैं जिनमें ज़िद्दी दाग लग जाते हैं, पानी के बहुत ज़िद्दी दाग लग जाते हैं, उनको कैसे क्लीन करते हैं उसका तरीका बताने वाली हूँ, वो भी बिना किसी मेहनत के। जी हाँ दोस्तों, आपको ज़्यादा बाल्टी को रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत आसानी से ये क्लीन हो जाएगी। आप देख सकते हैं जो मैंने बाल्टी ली हुई है वो बहुत गंदी, बहुत पुरानी बाल्टी है। वैसे हमारे bathroom की सभी बाल्टियाँ बहुत क्लीन रहती हैं, लेकिन दिवाली की सफाई में ये मुझे यूज़लेस सामान में पड़ी हुई मिली, तो मैंने सोचा इसको अच्छे से क्लीन किया जाए और आप लोगों के साथ वीडियो शेयर की जाए ताकि आप लोग भी इसका यूज़ कर सकें। सो गाइज़, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो आप लोगों को करना क्या है, सबसे पहले जो घर में आप नॉर्मल टॉयलेट क्लीनर यूज़ करते हैं वही आपको लेना है और चारों तरफ इसके लगा देना है बाल्टी में। जहाँ से भी ये गंदी है वहाँ पर इसको इस तरीके से लगा दीजिए। क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गंदी बाल्टी है तो मैंने टॉयलेट क्लीनर ज़्यादा लगाया है। अगर आपकी बाल्टी गंदी है तो आप कम लगाइए। ये देखिए बाहर भी हमें इसको इसी तरीके से टॉयलेट क्लीनर से कवर कर देना है। चारों तरफ मैं इसके टॉयलेट क्लीनर लगा देती हूँ। और आपको एक बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, टॉयलेट क्लीनर लगाने से पहले आपको हाथों में ग्लव्स पहन लेने हैं। अगर ग्लव्स ना हो तो आप पॉलीथीन का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने अभी नहीं पहने लेकिन मैं भी पॉलीथीन पहनने वाली हूँ अभी। अब आपको कोई भी स्क्रबर ले लेना है। ये देखिए मैंने इस तरीके का स्क्रबर लिया है और हाथों में मैंने पॉली बैग पहन लिया है। और इस स्क्रबर से हमें क्या करना है, हल्का हल्का सा बाल्टी को रब करना है और इसको इस तरीके से रब करके हमें छोड़ देना है एक घंटे के लिए। चारों तरफ हमें टॉयलेट क्लीनर को अच्छे से लगा देना है स्क्रबर की मदद से। अंदर भी मैंने लगा दिया है और मैं बाहर भी इसको इसी तरीके से लगा देती हूँ। जो भी पार्ट बाल्टी का गंदा है वहाँ पर टॉयलेट क्लीनर से इसको अच्छे से कोट कर लेना है। ये देखिए चारों तरफ टॉयलेट क्लीनर लग चुका है। अब मैं इसको एक घंटे के लिए साइड में छोड़ देती हूँ रखकर। हमारी बाल्टी बहुत ज़्यादा गंदी है इसीलिए मैं इसको एक घंटे के लिए छोड़ रही हूँ। अगर आपकी बाल्टी ज़्यादा गंदी नहीं है तो आप इसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिए। अब एक घंटे बाद ये मैजिक देखिए दोस्तों, आधे से ज़्यादा जो निशान थे वो अपने आप ही छूट चुके हैं, वो भी बिना किसी मेहनत के। मैंने इसको रब नहीं किया है, बिना किसी मेहनत के आधी से ज़्यादा बाल्टी ये साफ़ हो चुकी है। अब बचे हुए जो निशान हैं उसको हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे। किसी भी ब्रश की मदद से आपको इसको अच्छे से रब करना है। वैसे तो ये काफ़ी हद तक क्लीन हो चुकी है, जो इसके निशान हैं वो भी अब ज़िद्दी नहीं है, वो बहुत आसानी से छुटते जा रहे हैं। मतलब बिना किसी मेहनत के ना आपकी जो बाल्टी है वो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगी। ये देखिए मैं दूसरा स्क्रबर का यूज़ कर रही हूँ, तो कोई भी आप स्क्रबर ले सकते हैं और उसके बाद इसको अच्छे से रब कर लीजिए चारों तरफ से। ये देखिए दोस्तों, अंदर से जो बाल्टी है वो पूरी तरीके से साफ़ हो चुकी है। इसी तरीके से हमें बाहर से भी बाल्टी को रब कर लेना है।
जितने भी ज़िद्दी निशान हैं वो बहुत ही आसानी से साफ़ होते चले जाएंगे। तो दोस्तों, आपके घर में जितनी भी गंदी बाल्टी है या जितने भी ज़िद्दी निशान हैं बाल्टी में पानी के, वो बहुत आसानी से साफ़ हो जाएंगे। आप सामने देख सकते हैं, मैं कोई भी आपको झूठी वीडियो बनाकर नहीं दिखा रही हूँ, सब कुछ आपके सामने है। बहुत ही आसानी से जो निशान हैं वो क्लीन होते जा रहे हैं, ये देखिए। तो दोस्तों, इस दिवाली आप अपने बाथरूम की सभी बाल्टी को इसी तरीके से साफ़ कर सकते हैं, वो भी बिना किसी मेहनत के। अब मैं आपको इसको पानी से वॉश करके दिखा देती हूँ। है ना एकदम मैजिक जैसा। ये देखिए, जो मैंने पहले बाल्टी आपको दिखाई थी उसमें और इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। आप साफ देख सकते हैं डिफरेंस, कितनी ज़्यादा गंदी हो रखी थी ये बाल्टी और अब बहुत ज़्यादा क्लीन हो चुकी है। सो दोस्तों, उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।